studdents, आदतें जो होती है ना हमारी, हाँ, वो दो तरह की हो सकती है। एक ऐसी आदतें जिसको आप बुरी आदतें बोलते हैं, एक ऐसी आदतें जिसको अच्छी आदतें बोलते हैं। जितनी भी अच्छी आदतें होती है जो हमारे जीवन में हमें आगे बढ़ने में हेल्प करती है, वो हमारी बहुत अच्छी सेवक यानी कि वो हमारी बहुत अच्छी नौकर होती है। आदतें जो है हमारे सर्वेंट की तरह काम करती है, वो हमें आगे बढ़ाने में हमारी बहुत हेल्प करती है, अच्छी वाली आदतें। ओके, कुछ आदतें होती है जो बुरी आदतें होती हैं, वो बहुत बुरे स्वामी की तरह होती है, यानी कि आदतें जो है वो हमारा स्वामी बन जाती है, नौकर नहीं स्वामी। तो आपकी जो भी आदतें हैं आप पता कीजिए कि वो आपकी नौकर है या वो आपकी स्वामी। नौकर होगी तो आपको आगे बढ़ने में हेल्प करेगी, और अगर आदतें आपकी स्वामी बन गई तो फिर आप पे, आपके लिए वो बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होगी। ओके, बट आदतें जो होती है वो पड़ जाती है, है ना, किसी भी वजह से, संगति की वजह से, बहुत सारी वजह होती है उसकी। अब जो बुरी आदतें हैं, जो बहुत बुरा स्वामी है हमारे लिए, है ना, तो उसको कैसे रोकें या उसको कैसे छोड़ें? तो इसको एकदम से छोड़ा नहीं जा सकता। आपको क्या करना पड़ेगा, इन बुरी आदतों को रिप्लेस करना पड़ेगा। और रिप्लेस किसके साथ करना पड़ेगा? अच्छी आदतों के साथ में, good habits के साथ में। अब अच्छी आदतों के साथ में जब आप अच्छी आदतें अपनाएंगे तो बुरी आदतें अपने आप ही छूटती जाएगी धीरे धीरे। लेकिन यहाँ पर जो टॉपिक है वो ये है कि जो ये अच्छी आदतें होती हैं इसको डालने के लिए, अपनी लाइफ में लाने के लिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तभी ये अच्छी आदतें आपकी लाइफ में आएगी। ऐसे ही मेरे बोलने से और आपके सुनने से नहीं आएगी, आप भी थोड़ी देर में भूल जाएंगे। लेकिन वो तीन चीज़ों को याद रखेंगे तो धीरे-धीरे अच्छी आदतें आपकी लाइफ में आती जाएगी और बुरी आदतें पीछे रहती जाएगी। इसमें सबसे पहले आपको जो चाहिए वो है इच्छा या फिर आवश्यकता। आप अच्छी आदत जो भी आपने चुनी है उसको अपने लाइफ में लाने की आपकी प्रबल इच्छा होनी चाहिए, उस काम को करने की आपकी अंदर से इच्छा होनी चाहिए। अगर अंदर से इच्छा नहीं होगी तो आप उस आदत को कभी भी अपनी लाइफ में ला ही नहीं पाएंगे। तो एक तो चाहिए आपको इच्छा या फिर वो आवश्यकता, उस आदत की आपको बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, नीड है, तो फिर फर्स्ट पॉइंट आपका कंप्लीट हो गया। सेकंड चीज़ जो चाहिए वो है क्षमता, यानी कि कैपेसिटी, योग्यता, एबिलिटी। जो भी आदत आप अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं उसको प्राप्त करने की आप में क्षमता, कैपेसिटी, एबिलिटी भी होनी चाहिए, है ना। उस आदत को लाइफ में लाने की इच्छा तो है लेकिन एबिलिटी नहीं है, क्षमता नहीं है, कैपेसिटी नहीं है, तो फिर आप उस आदत को कभी भी अपना नहीं पाएंगे। अगर इच्छा भी है, क्षमता भी है, तो फिर थर्ड चीज चाहिए, फिर तो आप आगे बहुत आगे बढ़ चुके हैं। अब वो आदत आपकी लाइफ में हमेशा आने वाली है, बस उसके लिए आपको संकेत की जरूरत पड़ेगी, डायरेक्शन की जरूरत पड़ेगी।
संकेत क्या होता है? आपका जो भी रूटीन है उस रूटीन के अंदर कुछ ऐसी चीज़ों को रखना जो आपको उस नई आदत की याद दिलाए। फॉर एग्जाम्पल के लिए ये फ़ोन है, इसमें इंस्टाग्राम है, आपको इंस्टाग्राम पे आप रील्स देखते हो जिससे आपका बहुत टाइम वेस्ट होता है, आपको इस आदत को छोड़ना है। और एक आप नई आदत लाना चाहते हैं जिस जिसको लाने की आपकी इच्छा भी है, आपकी क्षमता भी है, मतलब आप नया नया नॉलेज लेना चाहते हैं, बुक्स पढ़ना चाहते हैं, आपकी इच्छा भी है और कैपेसिटी भी, आप पढ़े लिखे हैं, आराम से पढ़ के उसको समझ सकते हैं। तो अब संकेत की ज़रूरत है। आपको क्या करना है, अच्छी अच्छी बुक्स भी अपनी टेबल पर जहाँ जहाँ आपका टाइम दिन में निकलता है वहाँ रखनी है। जैसे ही आप रखेंगे तो अब जैसे आप मोबाइल को हाथ लगाएंगे पास में बुक भी दिख जाएगी, दो चार जो भी अच्छी अच्छी, तो आपको अब वो याद दिलाएगा, संकेत हो गया कि आपको वो काम नहीं करना है, उसकी जगह बुक्स पढ़नी है। तो इस तरीके से आपको जो भी आदत है उसको आपके आसपास के माहौल में आपको कुछ ऐसी चीज़ें रखनी पड़ेगी जो उस आदत के बारे में आपको याद दिलाएं। तो इस तीन चीज़ों का यूज़ करके आप अच्छी आदतों को अपनी लाइफ में ला सकते हैं जो आपके नौकर यानी कि सेवक का काम करेगी, आपकी लाइफ में आपको आगे बढ़ाने का काम करेगी और इससे बुरी आदतें अपने आप ख़त्म हो जाएगी, रिप्लेस हो जाएगी, आपको उसको छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप छूट जाएगी। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हैं।